हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बैक नेक डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये मैन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। तो मैं यहाँ पर 38 साइज़ का बैक पार्ट कट करूँगी डीप नेक के अकॉर्डिंग। आप अगर इसे अपने साइज़ का बनाना चाहते हैं तो अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा। टोटल लेंथ में रख रही हूँ यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह इंच मुझे तैयार रखनी है। तो आपको भी जितनी लेंथ तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजिएगा। मेज़रमेंट आप जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यही मेज़रमेंट मैं यहाँ पर ले रही हूँ। तो शोल्डर रखने हमें डीप नेक के अकॉर्डिंग थर्टी एट साइज़ में साढ़े पाँच इंच, नीचे से भी साढ़े पाँच इंच पे मार्क किया है मैंने। और आर्म होल्स लेने हैं पौना छः इंच। यही मेज़रमेंट आप thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine और फोर्टी साइज़ तक आप ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या करना है, चेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेना है साढ़े नौ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मैंने मार्जिन का। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच तक रख सकते हैं ब्लाउज़ में। हाफ इंच हमें बाहर की तरफ मार्क करते हुए आर्म होल्स तरफ से तिरछी लाइन ड्रॉ करनी होती है। यह हमें डीप नेक के बैक पार्ट में करनी होती है। कमर है बत्तीस इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा साढ़े आठ इंच। सॉरी, यहाँ पर बत्तीस साइज़ का फोर्थ पार्ट लिया है मैंने आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन का और एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए लिया है। आर्म होल की गोलाई हमें इस तरीके से दे देनी है। तो मैंने बैक पार्ट की मार्किंग यहाँ पर कंप्लीट कर ली है और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा नेक डिज़ाइन हम मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर देखिए उसे ऊपर से भी कट कर लेंगे और जो मेन फैब्रिक है इसका हम इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक पर साइड से थोड़ा बढ़ाकर कट किया है। और ये ले रही हूँ मैं पेपर पेस्टिंग। बैक पार्ट में अच्छी फिनिशिंग के लिए आप पेपर पेस्टिंग का यूज़ ज़रूर करें। पेपर पेस्टिंग लगाने से हमारे नेक में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। और यहाँ पर देखिए पेपर पेस्टिंग के बंद भाग से मैंने नेक की विड्थ रखी है यहाँ पर, और नेक की विड्थ रखी है 2.5 इंच, ढाई इंच रखी है नेक की चौड़ाई। और यहाँ पर आप ये जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ उसमें गले की चौड़ाई आप ज़्यादा ले सकते हैं, ढाई इंच तक आप ले सकते हैं कम साइज़ में भी, क्योंकि हम इसमें बैक पार्ट में बैक में पट्टी लगाएंगे तो हमारे नेक में सपोर्ट रहेगा। और देखिए इस तरीके से हमें ये शेप बना लेना है। नेक की लेंथ रखी है मैंने ग्यारह इंच। आप अगर कम डीप पहनना चाहें तो नेक की जो लेंथ है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने ग्यारह इंच ली है नेक की लेंथ और नेक की विड्थ रखी है ढाई इंच। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर मार्किंग कर ली है और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो कट करने से पहले पिन लगा लें आप यहाँ पर और ये नेक की कटिंग हमने कर लेनी है इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पर पान शेप ड्रॉ किया है। अगर आप चाहते हैं तो डीप जो यू शेप होता है और राउंड शेप होता है वो भी आप बना सकते हैं।
तो देखिएगा, इस तरीके से नेक को हमने एक्स्ट्रा कपड़े के ऊपर रख लेना है। जो अस्तर वाला फैब्रिक है उसके ऊपर हम रख के इसे आप चाहें तो प्रेस से चिपका सकते हैं या फिर आप इसे सिलाई लगाकर अटैच कर सकते हैं। अब हमें मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को साथ में जॉइंट कर लेना है। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम इसे जॉइंट कर लेंगे। हाथ से आप फिनिशिंग करते जाएं ताकि अंदर की तरफ कोई भी सल या क्रीज बिल्कुल भी ना आए और अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम इसे जॉइंट कर लेंगे। इसके बाद हम इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने कट करके निकाल दिया है और इसे हम डबल फोल्ड करके करेंगे सेंटर मार्किंग। सेंटर मार्किंग हमने इस तरीके से कर लेनी है। देखिए ये सेंटर मार्किंग मैंने कर ली है। डबल फोल्ड करके ऊपर और नीचे की तरफ एक छोटा कट लगा लें और चौक से सीधी सीधी मार्किंग यहाँ पर हमें कर लेनी है। तो मैं ये जो पेपर पेस्टिंग है इसे सिलाई लगाकर अटैच कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे प्रेस से चिपका सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमें इसे अटैच करने के लिए कॉर्नर पर एक यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर पर सिलाई लगानी होती है पेपर पेस्टिंग के। इसके बाद हम साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे और ये कट लगा लेंगे। ये कट लगाने से हमारा जो नेक है वो बहुत ही अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाता है। तो जब भी आप ब्लाउज़ बनाते हैं तो हम बाहर की तरफ तो फिनिशिंग का ध्यान देते ही हैं, साथ में अंदर भी हमें फिनिशिंग का ध्यान देना होता है। तो इस तरीके से हम फिनिशिंग के साथ पट्टी को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। तो ये जो कट मैंने लगाए थे इससे हमारा जो ये कपड़ा है वो बहुत ही अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाता है। और इसके बाद हम कर लेंगे यहाँ पर सेंटर मार्किंग। तो ये जो ब्लाउज़ का पैटर्न है हमारा उस पर हम देखिए नाखून से क्रीज बनाएंगे। तो ये क्रीज बन चुकी है। अब इस पर हम सीधी सीधी मार्किंग कर लेंगे। अब हम इसे नेक के ऊपर अटैच करेंगे। तो हमारे जो ब्लाउज़ का सेंटर मार्किंग है और नीचे से जो मार्किंग हमने किया है उसे मिलाते हुए, ऊपर वाली मार्किंग को मिलाते हुए सेंटर में हमें एक रफ स्टिच लगा लेनी है। उसके बाद हमें यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्लाउज़ का डिज़ाइन बना हुआ है उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल पेपर पेस्टिंग से चिपकाते हुए एक सिलाई लगानी है। एक तरफ मैंने लगा ली है, सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी लगा लेंगे। देखिए नेक पर सिलाई लगाकर हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम इसे कट कर देंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैर का मार्जिन जितना कपड़ा छोड़ना है, बाकी सारा फैब्रिक कट करके निकाल देंगे। कपड़ा मैंने कट कर दिया है और इसके बाद हम पूरे ही नेक पर छोटे छोटे से कट लगा देंगे। ये कट लगाने से हमारा जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाता है अंदर की तरफ। ये देखिए इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये जो पैटर्न है अंदर की तरफ फोल्ड करने से पहले हम इस पर एक कॉर्नर की सिलाई लगा देंगे। तो देखिए नीचे से जो मार्जिन है वो आपको गले की पट्टी की तरफ करते जाना है और एक कॉर्नर की सिलाई लगाते जाना है इस तरीके से।
तो पूरी सिलाई लगाकर हम कंप्लीट कर लेंगे। अब इस गला पट्टी को देखिए हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो ये वाली सिलाई लगाने से भी जो गला है वो बहुत ही ईजीली अंदर की तरफ फोल्ड हो जाता है। आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ नेक रेडी हो गया है। और अब हमने ऊपर की तरफ एक पैर का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। नेक हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और अब हम नीचे की तरफ प्लेट्स डाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे सेंटर से फोल्ड करना है, जो नीचे की तरफ छोटा कट लगाया था। और प्लेट्स के जो लेंथ रखी है मैंने वो 4.5 इंच रखी है, साढ़े चार इंच रखी है नेक प्लेट्स की लेंथ। तो अब हम नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा लेंगे। कमर पट्टी की चौड़ाई रखी है मैंने डेढ़ इंच, 1.5 इंच रखी है नेक इसकी पट्टी की विड्थ। और एक सिलाई हम पट्टी को इस तरफ करके पट्टी के ऊपर लगा लेंगे। इसके बाद हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने कंप्लीट कर लिया है और इसी के साथ हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। और अब इस बैक पार्ट पे हमें करनी है डिज़ाइन। तो देखिए मैंने जो लिया है वो बुकरम का पीस लिया है, आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी ले सकते हैं। और ये एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है मैंने, अस्तर के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर दिया है स्क्वायर पीस में। और ये लिया है मैंने पट्टी जो ली है उसी के बराबर से कपड़े को डबल करके लिया है चौड़ाई में। ये देखिए, ताकि ये हमें जब फोल्ड करना है तो कपड़ा बिल्कुल बराबर से आना चाहिए। एक तरफ से मैंने इसे फोल्ड कर दिया है और दूसरी तरफ देखिए इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है हमें। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। अब हमें चौक से इस तरीके से मार्किंग करनी है और इसे इतना फोल्ड कर लेना है। तो ये पट्टी पे हमारी फिनिशिंग हो जाएगी इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगाकर ये पट्टी हमारी रेडी कर ली है। इसका जो एक कच्ची सिलाई हमने लगाई थी उसे आपको खोल देना है और इसे हमें नेक के ऊपर अटैच करना है इस तरीके से। देखिए तो इसे हम अच्छे से पहले तो पिन के साथ अटैच कर लेंगे और गले की विड्थ का आप ध्यान रखें कि ज़्यादा ब्रॉड ना हो जाए गला हमारा। तो अच्छे से आप इसे इस तरीके से बराबर करके गले के ऊपर अटैच कर दें। ऊपर से जो गैप छोड़ी है मैंने वो दो इंच की छोड़ते हुए लगाना है, एकदम ऊपर गले की तरफ चिपकाना नहीं है हमें। और अच्छे से हम इसे सिलाई लगाकर पैक कर देंगे। दोनों तरफ हमें इसे अटैच कर लेना है। अटैच मैंने कर दिया है और इसके बाद हमें नेक पे फ्रिल लगानी है। तो इसलिए इससे पहले हम इसकी एक्स्ट्रा पट्टी नीचे से कट कर देंगे। ये फ्रिल की जो चौड़ाई मैंने ली है वो तीन इंच है। तो आपको जितनी बड़ी जितनी चौड़ाई में फ्रिल रखनी है उतनी लंबाई चौड़ाई में आप कपड़ा लीजिएगा। और फ्रिल के लिए हम यहाँ पर टोटल लेंथ में कपड़ा आप जो पट्टी कट करेंगे वो कम से कम ढाई से तीन इंच तक की करें, क्योंकि फ्रिल डालने के बाद हमारी पट्टी काफ़ी छोटी हो जाती है।
तो इसे हम सीधी सीधी सिलाई लगाकर नीचे तक कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया है और अब हमें डालनी है इसमें फ्रिल। तो पूरी ही पट्टी पर हम इस तरीके से फ्रिल डालकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रिल आपकी बड़ी या छोटी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल एक जैसी ही आनी चाहिए। इस तरीके से हमें फ्रिल लगा डालनी है इसमें। पूरी पट्टी पर फ्रिल लगाकर देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है इसे। और अब हम इस पट्टी को, फ्रिल को नेक के ऊपर लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से लगाना है आपको फिनिशिंग के साथ। जो गला है हमारा उसके ऊपर हम इसे इस तरीके से लगा लेंगे, अटैच कर लेंगे और इस पर फिनिशिंग के लिए हम लेस का यूज़ करेंगे। लेस लगा लेंगे। अगर आप लेस का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसी कपड़े का आप तिरछी पट्टी कट करके पट्टी लगा सकते हैं इसके ऊपर। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसी के मैचिंग में इसी कलर, सेम कलर की, ग्रे कलर की यहाँ पर लेस लिया है और लेस को हम इस तरीके से लगा लेंगे। और नीचे की तरफ जो पान शेप बना हुआ है वहाँ पर आप हल्की सी प्लेट्स डाल दें ताकि हमारा जो नेक का शेप है वो भी बराबर से दिखे। ये देखिए इस तरीके से लगा लेनी है लेस को हमें। इसके बाद एक सिलाई हम साइड पे कॉर्नर की लगाकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेना है। तो ये फ्रिल लगाकर हमने नेक को रेडी कर लिया है यहाँ पर। अभी इसमें हमें बो बो की डिज़ाइन बनाकर लगानी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लेंथ में साढ़े नौ इंच का फैब्रिक लिया है और इस तरीके से देखिए यहाँ पर ये पट्टियाँ ली है मैंने। और ये स्क्वायर पीस जो हमने कट किया है इसे हम सिलाई लगाकर इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। पहले हमें साइड से सिलाई लगानी है, फिर इस तरीके से लगाएंगे और बीच में थोड़ी सी गैप आपको छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। थोड़ा गैप आप छोड़ते हुए सिलाई लगाएं ताकि हम इसे पलट करके सीधा कर लें। अब आपको इसे पलट लेना है इस तरीके से। कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसके कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लें। ये देखिए यहाँ पर मैंने कॉर्नर्स निकाल लिए हैं। इसके बाद इसके नीचे लगाने के लिए हम बेल्ट रेडी करेंगे। तो इस बेल्ट को आपको इस तरीके से फोल्ड करना है और ऊपर से तिरछी सिलाई लेते हुए बेल्ट का शेप देते हुए आपको नीचे तक सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेना है। तो बेल्ट की जो लेंथ है वो मैंने कम ही रखी है। अगर आप ज़्यादा लेना चाहें तो आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और इसे हम पलट के सीधा कर लेंगे।
और कोई नोक वाली चीज़ यूज़ करके आप इसके भी कॉर्नर्स जो हैं वो अच्छे से निकाल लें। हल्का हल्का प्रेस करेंगे यहाँ पर तो कॉर्नर्स निकल जाएंगे। और दूसरा वाला बेल्ट भी हमें इसी तरीके से तैयार करना है। और मैंने इनके ऊपर प्रेस भी कर ली है फिनिशिंग के लिए। अब हमें ये जो बो के लिए हमने कपड़ा रेडी किया है वहाँ पर हमें सेंटर मार्क कर लेना है इस तरीके से। तो देखिए हमें सुई धागे की मदद से इसे बो का लुक दे देना है इस तरीके से। आप चाहें तो मशीन से भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हमने इसे स्टिच कर लेना है, धागे को खींच लेना है आपको और इसे अच्छे से सेट करते हुए आपको बो का लुक देते हुए इस तरीके से धागे को कर लेना है। और दो तीन बार आप इस तरीके से करने के बाद इस पर नॉट लगा लें। अच्छे से आपको इसे नॉट लगाकर पक्का कर देना है ताकि ये खुले ना। और एक लेस का पीस मैंने कट किया है इस पर लगाने के लिए। आप चाहें तो कोई फैब्रिक बटन या पट्टी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पर इसे लगाकर सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लूँगी, या फिर सुई धागे से भी आप इसे टक कर सकते हैं। एक्स्ट्रा लेस को कट कर दें। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा बो रेडी हो गया है। और अब हम बेल्ट को लगाएंगे इसके नीचे। तो अच्छे से पहले आप बेल्ट को इस तरीके से रख लें और सिलाई लगाकर इसे पक्का कर लें। तो मैंने इसे सिलाई लगा दी है। अब हम इसे अटैच करेंगे। तो अटैच देखिए आप यहाँ पर जो हमने पट्टी लगाई थी यहाँ पर हमें सेंटर मार्क कर लेना है। इस तरीके से डबल फोल्ड करके सेंटर मार्क करेंगे और यहाँ पर हम बेल्ट को अटैच करेंगे पहले इस तरीके से, और फिर बो को इसके ऊपर अटैच करेंगे। तो पहले आप बेल्ट को सिलाई लगाकर ही अटैच कर सकते हैं। बो को आप सुई धागे से अटैच कीजिएगा यहाँ पर। अच्छे से आप पहले इसे टक कर लें, पक्का कर लें। दो तीन बार सुई को अंदर बाहर करने के बाद फिर हम इसे इस तरीके से यहाँ पर अटैच कर देंगे। इस तरीके से देखिए हमें इसे पक्का कर देना है और ये डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।